हलो व्यूवर्स कैसे हैं आप सब तो अगत है आपका अर्शाट है इस गार्डन में तो कितने प्यारे प्यारे फूल के लिए आपको देख सकते हैं यानि बारिश के पानी में कुछ अलग सा ही जादू है तो चलिए आज मैं अपने गार्डन का शोटा सा ओवर्वू दिखात हैं और साथ में बात करते हैं कि कौन-कौन से हम इस मोसन में प्लान लगा सकते हैं तो बिलकुल इस मोसन में आप जितने चाहे वेजीटेबल के फ्रूट्स के फ्लावर्स के इंडोर आउट्डूर जो चाहे प्लान लगा सकते हैं यह प्यारा सा फूल है मेरा बिंडी का बि लेकिन अगर आप 4 सद्यासर की फेमिली है तो कम से कम आपको 10-12 प्लांट लगाने पड़ेंगे बिंडी एक केसा बन प्लांट है जो चोटे से चोटे 10-12 इंच के बोट में भी लग जाता है तो यानि आपको मैरी मिल्टी दिखाई देती होगी बहुत गिली है, यह मिल्ची के सेफलिंग है तो जितनी भी सेफलिंग है न मैंने सीट से अपने गर में ग्रो की है। पानी बहुत बरस रहरा है हमारे हम भारिश तो खतम आपके सामने देखे किसे ऊपर बुंदे पर ही है यानि मुश्किल से मुझे वीडियो निकालने के लिए भी देखना है पड़ता है कि कब भारिश बंद हो रही है यह देखे इसके पूल बारिश के वज़े से खुला ही नहीं है यानि इतनी हैं हमारे हम भारिश हो रही है न मुश्किल से 2-3 गंटे रुक रही है करीबन 6-7 दिन तो बंदी नहीं हुई है तो मौसम बहुत अशा है प्यारा सा मौसम है नर्सरी से अगर आप चाहें तो कहीं सारे प्लान भी ले सकते है इस मौसम में हर प्लान चलता है ऐसा कोई प्लान नहीं है कि आप के यहां चलेगा नहीं उसके बास सारी वेजीटेबल्स चाहे वह अनब बिंडी हो गौारपली हो तूरही हो आप देख सकते है मेरी रेडमन आद में ने दो बार हार्वेस्ट की है लेकिन अब मुझे नहीं लगता अब इस से जद में यह मिलने वाली है मैं सोच रहीं शायद निकाल दू इसको और यह मेरी गिरिंग चोलाई जैसे हरी सबजी भी का जाता है तो यह मेरी अच्छी ग्रोथ हो रही है फिलाल तो मैं इनको रहने दूंगी बहुत तेज बारिश हो रही है पूरा टेल्स गिला पर आए और बहुत सारी सीडिलिंग आने लगानी बाकी भी है लेकिन वो ही है हमारी हम गार्णर को या तो मिट्टी की गमी है या पर गमलों की गमी है चलो मैं तो वेस्ट में भी लगाई लेती हूँ वेसा नहीं है कि मैं सिर्फ गमले यूज करती हूँ बहुत सारे में वेस्ट भी यूज करती हूँ यह मेरा एक प्लांट काकरी का देख सकते हैं लगा हुआ है जो अभी मुझे लगाना है तो इस बार मैंने काकरी तूरही बीटर ग्राउट करे ले बहुत सारे प्लाण जो मुझे खुद याद नहीं है यानि हरी मिरक्ची, गृणची ली, शुम्ला मिरक्ची मैंने का ना मैंने एक ठाट इतने प्लाण लगा दिये ना वो सारे के सैम्प ली है सारे के सारे मेरी सीडिलिंग ग्रोग चुकिये जो मैंने ओनलाइन गुराई थी बहुत साज मैझे जहाँ जगह मिलती है मैं अलग से कोई फ्लान नहीं पोगान पोदों के लिए सिडिलिंग टे नहीं दयार करती हूं जहाँ मुझे जगह मिलती है मैं डाल देती हूं तो यह एक प्यारा सा पूल है यह एक बेल है फलान मैं जहाँ नहीं याद आ रहा है इसमें यलो कलर के पूल आते हैं बहुत प्यारे पूल आते हैं फलान मैं इसका नाम बुल गई हूं तो यह मेरे टेलिस का हाल है यह बिल्कुल सही समय है कि आप बहुत सारे पोदे जाये यान रोज हुआ या जो भी एडिनियम आप मत कड़ी दिएगा अभी वो नहीं जलेगा बाकि जितने भी प्लांट है अगर आपने सीड से नहीं ग्रो की है या कटिंग आप चाहें तो अभी कटिंग भी लगा सकते हैं इस मोसम में कटिंग बहुत इजी टू ग्रो हो जाती है चाहे वो सुफ्ट बूडो यान हाट बूडो कोही भी यानि कोले हुआ करीपता हुआ जितने भी प्लांट में काँगी ना अलमोस सारी कटिंग जितनी भी है ना अगर आप बिगनर भी है ना सब लग जाता है करीपता इतना मेरा बुछी हो रखा है ना यानि करीपते में तो मानों गर्मी में मर गया गा बिल्कुल नहीं था लेकन फिर भी कम था लेकन बारिश में दुगनी इस साल तो बहुत तेजा ना पता नहीं केसे भर रहा है नीचे बहुत सारी अभी मुझे टेरिस पर काम भी करना बाकी है आप देख सकते हैं क्योंकि बारिश के वज़े से बहुत घास हो जाता है ले इतने मेरे पास में कहूंगी गिन नहीं पा रही हूं 400 मेरे पास प्लांट हो गहें और हर प्लांट की मुझे अभी आना घास बगर निकालनी है खाद तो अभी में नहीं दूँगी एक एक बार मेनी सबजीयों को खाद दी ह होई है फिर अभी यह प्लांट बहुत होटे है अभी में इनको को रीपोटिंग करना करना मेरा बाकी है तो फुलाल मैं जी किसी को खाद नहीं देनी है तो वैसे भी भारिश का पानी इनके लिए खास का रूपी है कुछ अभी तो अभी घरो हो रहे हैं कुछ जिख चुके बहुत सारी गुल्दाओदी की कटिंग लगानी है लेकिन गमले कम है तो बहुत प्यारे प्यारे अपने आप यह अतने हरे हो जाते हैं ना कितने प्यारे प्लांट है यह देख सकते हैं यह मेरा पूट प्लांट है यह मलपड़ी का प्लूट प्लांट है जो बहुत अच्छे से ग्रोव हो रहा है इसा लग रहा है शायद मिझे इसका इसी हाल छे एक दो मिना होगा मैंने यह प्लांट लगाया है लेकिन यह इतनी तेजी से बह रहा है न इसकी मिझे रिपोर्टिंग करनी पड़ी यानि बहुत इसमें से तो हमने कहीं बार मलबडी भी खाई है तो यहा आरे मेरे बलबते लगे हुए हैं कहीं रजी नी गना के बलबें बहुत सारे बलबते यहां लगाया हुए है पर निखार उपर आपको बहुत अच्छा लगेगा क्योंकि बारिश में गार्डन इतना अच्छा हो जाता है न लेकिन एक चीज़ और भी होती है कि हमारे बहु अकुल कम जगए तो पूरा टेर्स बरा हुआ है उसके बाद निटेरस का भी ज्यान रखना होता है को थेर्ट सोधर। थेर्स भराबना हो जाए क्यों कि हैसा नहीं कि हम गार्ने के चक्ष्ट में देखिए कैसे मिटी रखी हुई यह नि यह मीटी यह नहीं मैरी लेकिन वो ही था भारिश परी और पूरी की पूरी मेरी मिटी घराब हो गई और ये मेरी स्ट्रीट पटाटो की इतनी अच्छी ग्रोथ हो रही है ना कि अभी मैंने इसको लटका के भी रखा है लेकिन ये भी नीची आ रहा है तो कोई भी प्लान लाईए एक दो तो बिल्कुल लगाईए और ग्रोव करके देखिए बहुत अच्छी ता चलने वाले हैं तो चलिए आज के लिए इतना ही शोटा सा मेरा ओवर्यू का प्लान का अपने गार्डन का तो आज के लिए इतना ही अगर वीडियो अच्छा लगाओ तो प्लीज प्लीज मेरे वीडियो को लाइक कीजिए तब टाइप कीजिए और हां कमेंट करके जरूर बतरिएगा के आ आज का मेरा वीडियो अपको कैसा लगा तो आज के लिए तना ही, बाई